हेलो स्टूडेंट, मैं विकास पंवार सर। आज हम तुम्हें पढ़ाएंगे pleiotropy gene. Pleiotropy gene क्या होता है? जब कोई जीन, मान लो ये कोई एक जीन हुआ, जब कोई जीन एक से अधिक लक्षणों को नियंत्रित करता है, मान लो सपोज करो कि ये कोई प्लांट है, ये इसकी रूट होगी, ये इसका टॉप हो गया, ये इसका स्टेम हो गया, ये इसकी लीफ होगी, तो इसमें एक से अधिक लक्षण हो गए, एक दो तीन चार पाँच, एक से अधिक लक्षण। तो कहने का तात्पर्य है जब कोई जीन एक से अधिक लक्षणों को नियंत्रित करता है या कंट्रोल करता है, मतलब वो जड़ का भी निर्माण कर रहा है, स्टेम का भी निर्माण कर रहा है और पत्ती का भी निर्माण कर रहा है, वे लक्षण पास पास है, उनको नियंत्रित कर रहा है, उसे pleiotropy gene कहते हैं। अब तक आपने पढ़ा होगा हर लक्षण के लिए अलग जीन होता है, जैसे रूट के लिए अलग जीन होता है, स्टेम के लिए अलग जीन होता है, पत्ती के लिए अलग जीन होता है और फ्लावर के लिए अलग जीन होता है। लेकिन pleiotropy ऐसा जीन है जो एक से अधिक लक्षणों को नियंत्रित करता है, रूट का निर्माण भी करता है, तने का निर्माण भी करता है और पत्ती का निर्माण करता है। ऐसे जीन को pleiotropy gene के नाम से जाना जाता है।